कॉंगरिस के मेरे साथिगर, पारुल साहुद जी, सभी पत्रिकार बन दुगा मुझे बहुत खुछी होती है कि पारुल साहुद जी ने देश की तस्वीर बेखते हुए सच्चा ही पहचानते हुए आज कॉंगरिस में प्रवेश किया है इनका परिवार आप जानते कॉंग्रेस का ही रहा है। जानते को पूराइए। यह उप चुनाम नहीं है, हाम चुनाम नहीं है। और मद्यप्रदेश का भविषि कैसे सुरक्षित रहेगा। मद्यप्रदेश के आगे का नक्षा हम कैसे बनाएं। ये तुनाब तै करेगा और कि तब कलंकेत हुआ हमारा प्रदेश एक भिकाव सरकार, एक सौधे की सरकार, एक भोली की सरकार बनने, हमारे संबेदान में इस प्रकार का कोई प्राफदार कि ये अन्हेतिक और सौधे की राजनीती होगी, बाबा साथ अंबेड करने नहीं करी, उन्होंने ये प्राफदेश का नाम विकाव प्रदेश, बिकाव राजनीती, मुझे तो शरम आती है जब मैं दिल्ली जाता हूँ, कहते हैं वो इन बन्देश, जह सब भिकने को राजी है, बीजेपी समझ ले, कुछ नेता बिख सकते हैं, पर वोटर नी बिख सकते हैं, बन्देश के उप्द्रियास को करेंगे, तो आज ये जो सौधे की राजनी थी, आज जो सम्मेधान और हमारे प्रजातन के साथ खिलवाल गुआ है, इसका फैसला हुई गा, कि बिकाउ राजनी थी क्या आपने प्रदेश में चलेगी, बोली बोल लो, सरकार बना दो, चुना आपका क्या फैदा, चुना आपका क्या मैं तू, ये प्रश्न है हमारे सामने, आज किसी को सोच नहीं हमारे प्रदेश के नाजवानों की बारे, आज का भटक ताउगा न प्रदेश के नाजवानों की बारे, आज का मत दाता बहुत समझदार है, आज का मत दाता चुप है, शान्त है, आप से ज़्यादा समझदार है, वो अभी मत देश की प्रश्न का मवश्य सुरक्षित रखेगा, तो मैं परल साउजी का स्वागत करता हूँ, वापस कॉंगर परिवार में, इनके पिटाजी मेरे बहुत पुराने साथी रहे, आज वो भी होते हैं, उनका स्वास को ठीक नहीं है, काभी दिनों से उनका स्वास ठीक नहीं चलना, पर उनों ने भी कॉंगरेस की नीव बना के रखी थी, और उस कॉंगरेस की नीव का एक फल आज आपके सामने हैं, आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद, आप केवल दो शक्तों में अपनी बात कहूंगी, सुर्की विधान सबद छेत्री की जन्ता, ये चाती है कि मैं उनकी आवास बनू, और अहिंकार और डर के खिलाब, आज मैं उनके लिए लड़ाई लड़ रही हूँ, और वो चाते हैं कि अहिंकार और डर के खिलाब मैं उनकी लड़ाई लड़ू, इतने ही कहूंगी, और मेरी ये घर वापसी है, और मैं अपने परिवार में वापस आ रही हूँ, और इसक झाल झाल